Radhe Radhe everyone, how are you all? I hope that you all are fine and doing well. Welcome to my another new cooking blog. आज मैं फिर से हाजिर हो गई हूँ एक healthy, tasty and colourful recipe लेके। आज की रेसिपी में जो वेजिटेबल मैं यूज़ कर रही हूँ वो अपने आप में ही एक सुपर वेजिटेबल है, क्योंकि इसके न्यूट्रिएंट्स के तो क्या कहने, इसमें वो सभी न्यूट्रिएंट्स हैं जो हमारे बॉडी के लिए या ह्यूमन बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो वो है सहजन की फलियाँ या फिर ड्रम स्टिक्स, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं। ड्रम स्टिक्स खाना हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी, इवन अच्छा होता है। क्यों? क्योंकि इसमें विटामिन बी, विटामिन ए और फॉलिक एसिड रिच क्वांटिटी में पाया जाता है। अगर हम एवरी डे ड्रम स्टिक को अपने डाइट में यूज़ करते हैं तो हमारा स्किन हेल्थ अच्छा होता है, हमारा हेयर हेल्थ अच्छा रहता है, हमारा इम्यूनिटी सिस्टम बूस्ट हो जाता है। अगर किसी को हाइपरटेंशन या ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है तो वो उससे बहुत हद तक कंट्रोल कर पाते हैं। डायबिटिक पेशेंट्स अगर यूज़ करते हैं तो वो अपने डायबिटीज़ को बहुत हद तक कंट्रोल कर पाते हैं। प्लस इसमें ना कार्ब बहुत लो क्वांटिटी में रहता है और कैलोरीज़ भी। तो ये अगर हम अपने डाइट में यूज़ करेंगे और हमें पतला होना है, मीन्स वेट कंट्रोल करना या वेट लॉस करना, तो भी ये वेजिटेबल बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। और हमारे यहाँ ये मानना है कि मार्च टू अप्रैल ये दो महीने हर रोज़ सहजन की कलियाँ फलियाँ खानी चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर हम सहजन की फलियाँ खाते हैं तो ये चिकन पॉक्स से बचने के लिए हमारे बॉडी को इम्यून करता है। और सब्ज़ी में हम इसके पत्ते, फूल और डंठल मीन्स फलियाँ यूज़ तो करते ही हैं, साथ ही साथ आयुर्वेदिक मेडिसिन में भी या होम्योपैथिक मेडिसिन में भी इन इस इसके पूरे के पूरे ट्री के हर एक पार्ट को यूज़ किया जाता है, जो कि हमारे बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है। तो चलिए आज इसी की सब्ज़ी हम बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने लिया तेल, मैं मस्टर्ड ऑयल में बना रही हूँ। उसमें मैंने लगाया जीरे का तड़का और जब वो अच्छे से क्रैकल हो गया तो मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं सहजन की कलियों को। इन्हें मैंने अच्छे से धो लिया था और एक्सेसिव वाटर को स्ट्रेन कर लिया था। इसमें ना थोड़ा सा कच रहता है तो इसे अच्छे से धो के आप पहले से रख लेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है, इसलिए मैंने धो के रख दिया था, उसका पानी भी निकाल दिया था। अब जब तक वो फ्राई हो रहे हैं चलिए हम लोग मसाला रेडी करते हैं। तो मैंने लिया दो हरी मिर्च और यहाँ पर एक एक टेबल स्पून करके मैंने लिया है ये काली वाली राई है और ये है पोस्तो या खसखस या पॉपी सीड्स जिसे हम बोलते हैं, राई मीन्स सरसों। इन्हें हम फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो सबसे पहले ना हम इन्हें थोड़ा सा सूखा मिक्सर ग्राइंडर में चला लेंगे, उसके बाद उसमें पानी डाल के चलाएँगे। और देखिए इधर हमारा जो सहजन की फलियाँ हैं वो फ्राई हो रही हैं, लेकिन हमें ना गैस के फ्लेम को लो में रख के इसे फ्राई करना है, क्योंकि अगर हम हाई फ्लेम कर देंगे तो ऊपर से ये जल जाएँगी और अंदर से ये अच्छे से नहीं पकेंगी। और यहाँ मैंने लिए हैं, ये नए वाले आलू हैं, इन्हें मैंने लंबा लंबा काट लिया है और इसे मैंने एक मिनट के लिए ना इन्हें स्टीम कर लिया, क्योंकि <coughs> नए वाले आलू है ना तो उसमें बहुत ज़्यादा गंदगी रहती है। आप जितना भी क्लीन करो उसमें मिट्टी रह ही जाता है, इसलिए मैंने स्टीम करके फिर उसे धो के उसका पानी स्ट्रेन कर दिया। अब मैंने आलू डाल दिया है इसमें। जब हमारे जो डंठल है ये फिफ्टी परसेंट कुक हो जाए तब हम इसमें आलू डालेंगे। डालने के बाद थोड़ा सा फ्राई करके तीस सेकेंड तक फिर मैंने इसमें डाला मसाला। मसाले में मैं कुछ भी नहीं डाल रही हूँ, मैं सिर्फ डाल रही हूँ हल्दी का पाउडर और कश्मीरी रेड चिली पाउडर। जो लोग चिलीज़ नहीं खाना चाहते हैं वो रेड चिली को स्किप कर दें। और ग्रीन चिली मैं डाल रही हूँ, और अगर आप ग्रीन चिली ज़्यादा डालना चाहें तो ज़्यादा करें, कम डालना चाहें तो कम कर दें अपने टेस्ट के हिसाब से। फिर हमें मसालों को अच्छे से फ्राई कर लेना है एक से दो मिनट तक। फ्राई करने के बाद मैंने जो खसखस और राई का जो पेस्ट बनाया था वो मैंने इसमें डाला, और इसमें मुझे जितना ग्रेवी चाहिए उतना मैं पानी डालूँगी। और साथ ही ये है एक देसी टमाटर जिसे मैं हाथों से स्क्वीज़ करके डाल रही हूँ। ये देसी है तो ये बहुत ज़्यादा खट्टा है, जिस वजह से मैं एक यूज़ कर रही हूँ मीडियम साइज़ का। अगर हाइब्रिड वाले टमाटर हैं तो आप दो यूज़ कर पाएंगे मीडियम साइज़ के। और मैंने सॉल्ट डाल दिया यहाँ पर अकॉर्डिंग टू टेस्ट। इसके बाद मैं इसे इसमें थोड़ा सा और पानी डालूँगी, क्योंकि मुझे ना थोड़ी सी और ग्रेवी चाहिए। इसका जो ग्रेवी होता है वो बहुत अच्छा लगता है खाने में, और वो हमारे हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। तो इस वजह से मैं यहाँ पर थोड़ा सा और पानी ऐड करूँगी, और फिर ये जब बॉयल होगा ना तो थोड़ा सा पानी फिर कम भी हो जाएगा। फिर मैं इसे ढक दूँगी, और ढकने के बाद हम इसे छोड़ देंगे तीन से चार मिनट के लिए। उसके बाद फिर एक बार उठाकर देखेंगे कि ये कितना पका है। मेरे हिसाब से अब ये पक चुका है, अब ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसे पकने के लिए। तो चलिए चेक करेंगे। तो चेक करने के लिए हम क्या करेंगे ना, एक फोक ले लेंगे और फोक के हेल्प से इस तरीके से देखेंगे। अगर डंठल में अच्छे से फोक चला जाता है इजीली, it means हमारे जो ड्रम स्टिक्स हैं वो पक चुके हैं। अगर नहीं जाते हैं it means पके नहीं हैं, हमें थोड़ा सा और बॉईल करना पड़ेगा। तो मेरे यहाँ पर तो रेसिपी मेरी रेडी है, क्योंकि ड्रम स्टिक्स अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब मैं गैस को ऑफ़ कर दूंगी और इसे मैं सर्व करूंगी। इसे आप गर्मा गर्म चावलों के साथ खाइए या इसे थोड़ा सा सूखा बना लेंगे तो आप रोटी के साथ भी खा पाएंगे। फ़िलहाल आज तो मैं चावल के साथ ही यूज़ करूँगी, क्योंकि ये बन रहा है दोपहर में। तो thank you everyone for watching my vlogs. Keep supporting me just like this. And those who are new in my channel, please like, share and subscribe my channel. जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें। Thank you very much everyone. Till then bye.